हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रहे हैं बहुत प्यारा और खूबसूरत सा डिज़ाइन का डोर मेट। तो बेड मेरे वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को ऑल पे सेट कीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने बनाने के लिए इस डिज़ाइन को दो कलर के ऊल ले रखे हैं, आप चाहे तो साड़ी चुन्नी से भी बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इस डिज़ाइन को बनाने के लिए दो कलर की ऊल लेनी होंगी और देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पे ये देखिए ग्यारह नंबर की सिलाई ले रखी है, ठीक है। आप कपड़े के अकॉर्डिंग अगर आप कपड़े का बना रहे हैं तो नौ नंबर की सिलाई ले लीजिए, ठीक है। तो उसके बाद देखिए सबसे पहले इस तरीके से अंडाकार डिज़ाइन को बनाने के लिए बहुत ही प्यारी सी खूबसूरत सी डिज़ाइन है। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए सबसे पहले आपको इस तरीके से फंदे डालने होंगे, ठीक है। आप जैसे चालीस फंदे का बना रहे हैं, ठीक है, आपको चालीस फंदे का बनाना है तो यहाँ पे आपको आपको यहाँ पे तीस फंदे डालने होंगे और दस फंदे किनारे पे डालें या फिर आप यहाँ पे पाँच छः या सात ही फंदे रखें, मैक्सिमम आप सात फंदे ही रखें, इससे ज़्यादा फंदे किनारे पे ना रखें, बाकी सारे फंदे बीच में रखेंगे अगर चालीस का बना रहे हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए सबसे पहले इस तरीके से यहाँ पे फर्स्ट रो से एक इसी तरीके से आपको स्टार्टिंग करनी है, चाहे आपका कपड़े से हो या फिर ऊल से हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखें तीन चार पाँच और छः, ठीक है। बहुत ही प्यारी सी खूबसूरत डिज़ाइन है। तो देखिए छः फंदे हमने यहाँ पे किनारे पे रखे हुए हैं, छः बुन लिए। उसके बाद इसे आगे की साइड करेंगे और यहाँ पे पिंक कलर को इस तरीके से बुनेंगे, एक दो तीन और इसे आगे की तरफ फोल्ड करते हुए बनाएंगे चार पाँच। देखिए सेम प्रोसेस में आपको इसी तरीके से बुनाई करते जाना है, ठीक है। तो यहाँ पे इसे थोड़ा सा खींचते हुए बनाएंगे। तो देखें यहाँ पे दो इस तरीके से नीचे की साइड पे हम दो फंदे छोड़ देंगे और यहीं से पलट देंगे, ठीक है। दो फंदे छोड़ना है। उसके बाद देखें पलटने के बाद यहाँ पे इस तरीके से एक दो तीन चार पाँच छः सात, यहाँ पे हम कंप्लीट फंदे बुनेंगे, ठीक है, इस तरीके से। तो न्यू है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को ऑल पे सेट कीजिएगा। देखिए अब यहाँ से पलट देंगे और इसे थोड़ा सा खींचते हुए इस तरीके से टाइट करेंगे और यहाँ से ग्रीन कलर को बुनेंगे। देखिए इस तरीके से ये हमारी फर्स्ट रो है इसलिए इस तरीके से हो जा रहा है, अभी इस तरीके से नहीं होगा, बिल्कुल आसानी से आप बना सकेंगे, ठीक है। तो देखें इस तरीके से यहाँ पे बुनाई करेंगे और पलट देंगे, ठीक है। अभी किनारे का फंदा उतार लेना है। नेक्स्ट फंदे से दो तीन, चार, पाँच, छः, ठीक है। छः फंदे हमने बुन लिए। इसे आगे की साइड करेंगे फिर से एक, दो, तीन, इस तरीके से यहाँ पे हम सभी फंदे बुनेंगे, ठीक है। नीचे की साइड पे जाएंगे, दो फंदा फिर से जैसे फर्स्ट रो में हमने छोड़ा उसे वैसे ही यहाँ पे सेकंड लेयर में भी छोड़ेंगे। अब सीधी साइड से पलटने के बाद यहाँ से जो जैसा है वैसे ही हमें बना लेना है, ठीक है। देखिए अब इस तरीके से मैंने यहाँ पे दो, दो चार, दो छः, दो आठ, दस, ठीक है, दस फंदे हमने यहाँ पे छोड़ दिए दो दो करके, और तीन फंदे लास्ट के बचते हैं और ये वाले फंदे इन्हें हम नहीं घटाएंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे किनारे के साइड पे देखिए इस तरीके से यहाँ पे पिंक कलर ऐड करेंगे इस तरीके से, एक, दो, और ये जो धागा होता है इसे लेने के लिए आपको इस तरीके से देखिए उठा लीजिए और यहाँ से दो को एक में बीन दी बुन दीजिए। उसके बाद बुनाई करने के बाद आगे की साइड पे बुनाई करेंगे इस तरीके से। देखिए पिंक कलर के सभी फंदे छः फंदे हमने बुन लिए। उसके बाद देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह और तेरह, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पे हमने फंदे बुन लिए। पलट देंगे सीधी साइड से। यहाँ पे देखें दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह और यहाँ से पलट देंगे सीधी साइड से, ठीक है। एक, जो जिस कलर से उसी कलर से हमें बनाने हैं। दो, तीन, चार, पाँच और सीधी साइड से छः, ठीक है। इस तरीके से आप देखें यहाँ से पलट लेना है। देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छः, ठीक है। आप आगे का देखिए इस तरीके से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। अभी देखें दो छोड़ना है और पलट देना है, ठीक है। इस तरीके से फिर से यहाँ से एक, दो, सीधी साइड से कंप्लीट फंदे बुनेंगे इस तरीके से, ठीक है। जैसे मैंने इस कली को बनाया है दो दो करके, दो दो चार, दो छः, दो आठ, दस, ठीक है। दस फंदे यहाँ पे मैंने दो दो करके छोड़े हैं। जैसे आपका चालीस फंदे का है तो आप यहाँ पे चालीस फंदे का तो पैंतीस फंदे तक छोड़िए, पाँच फंदे मत छोड़िए, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पे बनाएंगे जिससे तिरछा कली नहीं भगेगी और इस तरीके से फ्रेश डिज़ाइन में बनके आएगा। तो इसी तरीके से ये भी बना लेते हैं, उसके बाद इसका आगे का दिखाते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने इसकी दो कलियाँ बना ली, ठीक है। इसी तरीके से अभी और भी कलियाँ बनेंगी, इसकी सिक्स कलियाँ टोटल बनेंगी। तो यहाँ पे हम बना लेते हैं, उसके आगे का, इसके आगे का प्रोसेस आपको दिखाएंगे, ठीक है। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से यहाँ पे डिज़ाइन बना लिया। ये चालीस फंदे का डिज़ाइन है, ठीक है। चालीस फंदे में इस तरीके से आपका सिक्स फंदे का यहाँ पे होगा और दो दो फंदे यहाँ तक कि आपको छोड़ने होंगे। पाँच फंदे जब यहाँ पे रह जाते हैं तो हम यहाँ पे फंदे नहीं छोड़ते हैं, ठीक है। इस तरीके से जैसे मैंने ये देखिए छोटा सा मैंने इसमें बताया है, इस तरीके से यहाँ पे बनाएंगे, ठीक है। बनाने के बाद यहाँ से हम इसकी एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ठीक है, टोटल छः कलियाँ बनाएंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो ये हमारा बीच का पार्ट होता है, क्योंकि अंडाकार डिज़ाइन देने के लिए बीच का पार्ट देना पड़ता है, तो जिसके लिए यहाँ पे हम बराबर का पार्ट बुनेंगे। जैसे यहाँ पे दो दो करके छोड़ रहे थे वो अभी नहीं छोड़ना है, बराबर का पार्ट बुनना है, ये साइज बराबर रखना है, इधर से भी इधर से भी। उसके बाद जब यहाँ पे बीच का पार्ट जितना लंबा आप इसे बीच के पार्ट को बनाएंगे उतना ही लंबा आपका अंडाकार डिज़ाइन जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर से देखिए हाफ कलिया जहाँ से हम जितना बड़ा आपको बनाना है यहाँ पे बना लीजिए। उसके बाद फिर से दो दो करके जैसे हाफ बनाते हैं वैसे भी यहाँ पे कलियाँ बनानी है, सिक्स कलियाँ यहाँ पे भी बनेंगी। उसके बाद यहाँ पे देखें इस तरीके से यहाँ पे हाफ पार्ट जितना यहाँ पे बनाएंगे उतना यहाँ पे भी बनाएंगे। उसके बाद देखिए इसको बनाते समय यहाँ पे आप साथ में ज्वाइंट करते चलिए, जो फंदा आप यहाँ पे छूटते हैं वो आप पे हर सिलाई में बनाते चलिए और ये यहाँ पे बनाते हुए ज्वाइंट हो जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे लास्ट में मैंने इसको सिलाई नहीं करके रखा हुआ ताकि अच्छे से आप समझ जाएँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने सभी फंदे बंदों का एक करके बंद कर दिए, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे इस तरीके से सिर्फ हमें यहाँ पे इतनी सिलाई करनी होती है अंडाकार डिज़ाइन बनाने में। इस तरीके से देखिए यहाँ पे इस तरीके से इतना ही सिर्फ सिलाई सिलाई करनी होगी, बाकी हमारा डिज़ाइन इस तरीके से बनके कंप्लीट होगा, ठीक है। तो ये देखिए कुछ इस प्रकार से इसका फाइनल लुक आएगा, जो बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन लग रही है, ठीक है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक एक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है।